तो दोस्तों कल है जो है आप लोग को आठ फरवरी को eps यानी कि इंटरप्रेन्योरशिप उद्यमिता को जो है आप लोग को एग्जाम हुई। मैं आप लोग के बीच चार से पाँच सेट जो है eps के प्रोवाइड कराए थे, उसमें का सारा का सारा क्वेश्चन जो है यहाँ पर लड़ यहाँ पर पचपन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है इसमें मिल रहा है। पचपन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है यहाँ पर चार से पाँच सेट में का जो है यहाँ पर लड़ गया है। जो छात्र उस सेट को देखे होंगे वे छात्र जो है यहाँ पर बल्ले बल्ले यहाँ पर जो है पैंतीस में पैंतीस जो है उन छात्र का जो यहाँ पर राइट करेक्ट आंसर जो है वे फिलअप करके आए होंगे। इस वीडियो में मैं यहाँ पर इंटरप्रेन्योरशिप का जो है answer key मैं लेकर आया हूँ। एक से लेकर सत्तर तक का जो है हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर जो है सही एवं सटीक आंसर जो है लेकर आया हूँ। काफ़ी सारे यूट्यूब पर जो है आप लोग को वीडियो देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर जो है बहुत सारे यूट्यूबर जो है आप लोग को जो यहाँ पर इंटरप्रेन्योरशिप का आंसर जो है आप लोग को रॉन्ग बता रहे हैं। इस वीडियो में जो है आप लोग को नहीं एक भी क्वेश्चन का आप लोग को आंसर रॉन्ग बताऊंगा, नहीं एक भी क्वेश्चन जो है यहाँ पर छोड़ूंगा। सारा का सारा जो यहाँ पर एक से लेकर सत्तर तक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सही एवं सटीक आंसर जो है आप लोग को इस वीडियो में देखने को मिल जाएंगे। तो आप लोग जो है हमारे पास जो है सेट कोड जो अवेलेबल है यहाँ पर सेट जे है। आप लोग को कल है मैं इसलिए जो है इंटरप्रेन्योरशिप का जो है आंसर नहीं प्रोवाइड कराए क्योंकि जो है हमारे पास जो है पीडीएफ जो है यहाँ पर आज आया है, इसलिए मैं यहाँ पर जो है आप आप लोग के बीच जो है यहाँ पर आज जो है इंटरप्रेन्योरशिप का answer key जो है आप लोग के बीच प्रोवाइड करा रहे हैं, क्योंकि जो है कल हमारे पास जो है ये पीडीएफ नहीं आया था। तो आप लोग जो है मिला लीजिए, हमारे पास जो है सेट कोड जो है जे है, आप लोग के पास जो है सेट कोड कुछ भी हो सकता है, ए से लेकर जे तक सारा का सारा क्वेश्चन जो यहाँ पर सेम है, लेकिन जो है यहाँ पर नंबर बाई नंबर जो यहाँ पर चेंज जो है आप लोग को क्वेश्चन जो यहाँ पर देखने को मिलेंगे। जैसे मैं एक क्वेश्चन जो है यहाँ पर जो है एक क्वेश्चन जो है इसमें एक नंबर में दिया गया है, तो आप लोग को हो सकता है यहाँ पर पाँच नंबर में दिया गया हो, लेकिन जो आप लोग क्वेश्चन को खोज खोज कर जो है आप लोग मिला लीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर फटाफट से जो है answer key देख लेते हैं। अभी तक जो है आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए, एक वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि और भी छात्र छात्राओं तक पहुंच सके और अपना answer key मिला सके। और अभी तक जो है आप लोग इस चैनल से नहीं जुड़े तो आप लोग जुड़ जाइए, नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उस पर आप क्लिक कर दीजिए और बगल में बेल घंटी आ जाएगा उसको आप ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले आपके पास पहुंचेंगे और आप लोग देख सकेंगे। तो चलिए यहाँ पर जो है फर्स्ट नंबर क्वेश्चन जो पूछा गया है लाभ मात्रा अनुपात है, लाभ मात्रा अनुपात है तो इसका राइट आंसर जो है ये सही अंशदान बाई बिक्री क्रॉस सही हो जाएंगे। आप लोग क्या फिलअप किए हैं यहाँ पर ये आप अगर आप लोग फिलअप किए तो आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पर जो भी छात्र यहाँ पर इंग्लिश मीडियम में है तो यहाँ पर आंसर की जो है यहाँ पर सेम है, आप लोग मिलाते चलिए क्योंकि जो है हिंदी एवं इंग्लिश मीडियम में बताएंगे तो यहाँ पर जो है वीडियो जो है काफी लंबा हो जाएंगे, क्योंकि जो है आप लोग का आज जो है यहाँ पर इकोनॉमिक्स का एग्जाम है तो यहाँ पर मैं नहीं चाहता हूँ कि आप लोग का समय बर्बाद हो। तो यहाँ पर जो आप लोग मिलाते चलिए सेम जो है आंसर की बराबर है। तो चलिए यहाँ पर दो नंबर क्वेश्चन है भारतीय निवेश कोष द्वारा स्थापित किया गया, ये जो है ग्रिंडल बैंक जो है स्थापित किया गया, तो राइट आंसर जो है बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर तीन नंबर है प्लांट के क्रय का कार्यशील पूंजी पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो ये जो पड़ेगा क्या, तो इसका राइट आंसर जो हो जाएंगे तीन का जो है डी सही है, इनमें से कोई नहीं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर चार नंबर क्वेश्चन तरलता अनुपात है, तरलता अनुपात है तो चालू एवं तरल अनुपात जो है तरलता अनुपात है, तो राइट आंसर सी सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पर पांच नंबर क्वेश्चन अंश अधिमूल्य में जो है वृद्धि है, अंश अधिमूल्य में वृद्धि है, तो अंश अधिमूल्य में जो वृद्धि है कोष के स्रोत का, तो राइट आंसर ए सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर छह नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन कारखाना उपरिव्यय नहीं है? निम्न में से कौन कारखाना उपरिव्यय नहीं है? तो ये जो है कार्यालय का वेतन जो है उपरिव्यय नहीं, तो राइट आंसर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पर सात नंबर क्वेश्चन है, उत्पादन का प्रारंभिक बाजार निम्न में से किसके द्वारा जो है निर्धारित होना चाहिए? उत्पादन का प्रारंभिक बाजार निम्न में से किसके द्वारा निर्धारित होना चाहिए? तो ये जो होना चाहिए प्राथमिक मार्केट के द्वारा, तो राइट आंसर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आठ नंबर, सामान्यत विविधीकरण वर्गीकृत किया जाता है। सामान्यत विविधीकरण वर्गीकृत किया जाता है तो चार तरीकों से, तो राइट आंसर सी सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर नौ नंबर क्वेश्चन है, सामाजिक उत्तरदायित्व को किसने परिभाषित किया? सामाजिक उत्तरदायित्व को किसने परिभाषित किया? तो ये जो है यहाँ पर एच आर बोबेन ने किया, तो राइट आंसर ए सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पर दस नंबर है, परियोजना प्रतिवेदन सारांश है। परियोजना प्रतिवेदन सारांश है, तो परियोजना परियोजना प्रतिवेदन जो सारांश है यहाँ पर इनमें से सभी है, तो राइट आंसर डी सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर ग्यारह नंबर है, किसी देश के विकास की पहली आवश्यकता है। किसी देश के विकास की पहली आवश्यकता है, तो ये जो है आवश्यकता है सक्षम प्रबंधन की, तो राइट आंसर सी सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर बारह नंबर क्वेश्चन है, बाजार मूल्यांकन हेतु आवश्यक है। बाजार मूल्यांकन हेतु आवश्यक है, तो इसका राइट आंसर डी सही है, इनमें से सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर नियोजन है, तो नियोजन जो है आवश्यक है, राइट आंसर ए सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर चौदह नंबर है, उद्यमी पूंजी नई फर्मों में शामिल करता है। उद्यमी पूंजी नई फर्मों में शामिल करता है, तो ये जो है यहाँ पर इनमें से सभी शामिल करता है, तो राइट आंसर जो है क्या सही है, तो डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर पंद्रह नंबर क्वेश्चन, उद्यमी पूंजी में रहता है। उद्यमी पूंजी में रहता है तो उच्च जोखिम रहता है, तो राइट आंसर ए सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है सोलह नंबर क्वेश्चन, उच्च स्तरीय प्रबंध में शामिल नहीं होता है। उच्च स्तरीय प्रबंध में शामिल नहीं होता है, तो ये जो है अंकेक्षक जो है यहाँ पर शामिल नहीं होता है, तो राइट आंसर सी सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर सत्रह नंबर क्वेश्चन क्वेश्चन अप्रत्यक्ष उत्पादन में निम्न में से कौन सा चरण शामिल है, तो ये जो है द्वितीय चरण जो है शामिल है, तो इसका राइट आंसर जो है बी सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पर अठारह नंबर क्वेश्चन, उत्पादन रूपरेखा में सम्मिलित है। उत्पादन रूपरेखा में सम्मिलित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएंगे डी, बी और सी दोनों, आने की जो है राइट आंसर डी सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पर उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, लेबलिंग है, तो लेबलिंग जो है यहाँ पर क्या है, तो ये जो है लेबलिंग जो है यहाँ पर आप लोग को हो जाएंगे अनिवार्य, तो राइट आंसर ये सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर बीस नंबर क्वेश्चन है, संचय अधिमान अंशों पर लाभांश दिया जाता है। संचय अधिमान अंशों पर लाभांश दिया जाता है, तो ये जो है हर वर्ष लाभ हो या हानि दिया जाता है, तो राइट आंसर सी सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, चल लागत का श्रेष्ठतम उदाहरण है। चल लागत का श्रेष्ठतम उदाहरण सामग्री लागत है, तो राइट आंसर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर बाईस नंबर है, नियोजन नहीं होता है। नियोजन नहीं होता तो नियोजन जो है क्या नहीं होता है, तो नियोजन जो है यहाँ पर जो है अनावश्यक है, तो राइट आंसर जो है ये सही है बाईस नंबर क्वेश्चन की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है तेईस नंबर क्वेश्चन है, आधुनिकीकरण सुधारता है, तो ये जो है क्षमता को सुधारता है, तो राइट आंसर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है चौबीस नंबर है, निम्न में से कौन सा अवसर बोध तत्व है। निम्न में से कौन सा अवसर बोध तत्व है, तो ये जो है इनमें से कोई नहीं होंगे, तो इसका राइट आंसर जो है डी सही है। यहाँ पर होना चाहिए इनमें से सभी, लेकिन जो यहाँ पर दे दिया गया है इनमें से कोई नहीं। जैसे जो यहाँ पर समाज की शक्ति और परिवर्तन पर नजर, नवपरिवर्तनीय गुण, ये सभी का सभी जो यहाँ पर अवसर बोध तत्व है, तो इसका राइट होना चाहिए यहाँ पर इनमें से सभी, लेकिन जो यहाँ पर डी दे दिया गया है इनमें से कोई नहीं, तो इसका राइट आंसर जो हो जाएंगे आप लोग को डी सही है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पर पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, शुद्ध वर्तमान मूल्य विधि संबंधित है, तो इसका राइट आंसर जो हो जाएंगे आप लोग को मुद्रा के वर्तमान मूल्य से, तो सी सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, ज्ञान अर्जन प्रक्रिया में शामिल होते हैं, ज्ञान अर्जन प्रक्रिया में शामिल होते हैं, तो ज्ञान अर्जन प्रक्रिया में जो है इनमें से सभी शामिल होते हैं, तो राइट आंसर डी सही है। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन किसी भी देश के विकास में आवश्यक नहीं है, तो इसका राइट आंसर डी हो जाएंगे, इनमें से कोई नहीं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पर अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, प्रबंध है, तो प्रबंध कला और विज्ञान दोनों है, तो राइट आंसर सी सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पर उनतीस नंबर है, नियोजन होता है, नियोजन होता है, तो नियोजन जो है यहाँ पर इनमें से सभी के लिए होता है, तो राइट आंसर डी सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है तीस नंबर, परियोजना पहचान में आवश्यक होता है, परियोजना पहचान में आवश्यक होता है, तो परियोजना पहचान में जो है अनुभव एवं मस्तिष्क दोनों से जो है यहाँ पर आवश्यक होता है, तो राइट आंसर सी सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पर जो है इकतीस नंबर क्वेश्चन, परियोजना आकलन है, परियोजना आकलन है, तो परियोजना आकलन जो है लाभदायकता विश्लेषण है, तो राइट आंसर सी सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है बत्तीस नंबर, कार्यशील पूंजी का स्रोत है, कार्यशील पूंजी का स्रोत है, तो कार्यशील पूंजी का स्रोत जो हो जाएंगे आप लोग को क्या है, इनमें से सभी, राइट आंसर जो है डी सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ तैतीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन गैर चालू दायित्व है, तो ये जो है बंधक ऋण है, तो राइट आंसर तैतीस का ए सही है। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, स्कंद आवर्त अनुपात आता है, स्कंद आवर्त अनुपात आता है, तो स्कंद आवर्त अनुपात जो आता है क्रियाशीलता अनुपात में, तो इसका राइट आंसर सी सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी समविच्छेद विश्लेषण की सीमा नहीं है, निम्न में से कौन सी समविच्छेद विश्लेषण की सीमा नहीं है, तो इसका राइट आंसर जो हो जाएंगे आप लोग को बहु, बहु उत्पाद फर्म की उपयुक्तता है, तो राइट आंसर जो है पैंतीस का सी सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है छत्तीस नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, व्यवसाय के लिए विपणन है, व्यवसाय के लिए विपणन है, तो व्यवसाय के लिए विपणन जो है क्या है, तो ये जो है अनिवार्य है, तो राइट आंसर ए सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है सैंतीस नंबर, अंश निर्गम एक स्रोत है, अंश निर्गम एक स्रोत है, तो अंश निर्गम स्रोत जो है सैंतीस का जो है आप लोग को क्या सही है, तो ये जो है दीर्घकालिक वित्त का जो है अंश निर्गम स्रोत है, तो राइट आंसर सी सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, उत्पाद निरीक्षक के महत्वपूर्ण पहलू है, उत्पाद निरीक्षण के महत्वपूर्ण पहलू है, तो ये जो है पहलू है इनमें से सभी का, तो राइट आंसर डी सही है। यहाँ पर मैं कलर चेंज कर देता हूँ। चलिए यहाँ पर जो है उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, अस्थायी लागत प्रति इकाई बढ़ जाती है, अस्थायी लागत प्रति इकाई बढ़ जाती है जब क्या होता है, अस्थायी लागत प्रति इकाई बढ़ जाती है जब जो है यहाँ पर उत्पादन कम होता है, राइट आंसर ए सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पर चालीस नंबर क्वेश्चन, एकीकरण से अभिप्राय है, एकीकरण से अभिप्राय है, तो एकीकरण से जो अभिप्राय है बाह्य विस्तार है, तो राइट आंसर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर इकतालीस नंबर, परियोजना तैयार की जाती है, परियोजना तैयार की जाती है, तो परियोजना जो तैयार की जाती है इनमें से सभी के द्वारा, राइट आंसर डी सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर बयालीस नंबर क्वेश्चन है, तकनीकी आर्थिक विश्लेषण में पहचान किया जाता है, तकनीकी आर्थिक विश्लेषण में पहचान किया जाता है, तो ये जो है मांग संभावना से, तो राइट आंसर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है तैंतालीस नंबर, बोनस नीति के निर्धारक है, बोनस नीति के निर्धारक है, तो इनमें से सभी हो जाएंगे, तो राइट आंसर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है चौवालीस नंबर, भारतीय प्रौद्योगिकी विकास एवं आधारभूत निगम स्थापित किया गया, तो ये जो है यहाँ पर उन्नीस सौ छियासी में किया गया, तो राइट आंसर बी सही है।
तो चौवालीस नंबर क्वेश्चन की पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, किसी भी देश के विकास में सबसे अधिक आवश्यकता होती है तो कुशल प्रबंध की, तो राइट आंसर सी सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर छियालीस नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किसी उत्पाद या सेवा का चुनाव करते समय ध्यान जरूरी है, यानी कि निम्न में से किसी उत्पाद या सेवा का चुनाव करते समय ध्यान रखना जो है जरूरी है, तो इनमें से सभी का, तो राइट आंसर डी सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर सैंतालीस नंबर कार्यशील पूंजी जाना जाता है, कार्यशील पूंजी जाना जाता है तो चक्रीय पूंजी से जाना जाता है, तो राइट आंसर बी सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, सबसे अधिक व्यापक क्षेत्र है, सबसे अधिक व्यापक क्षेत्र है तो पैकेजिंग है, तो राइट आंसर जो है सी सही है अड़तालीस नंबर क्वेश्चन की। उनचास नंबर क्वेश्चन है, नगद क्रय के कारण अस्थायी संपत्ति में वृद्धि है, नगद क्रय के कारण अस्थायी संपत्ति में वृद्धि है, तो ये जो है कोष के स्रोत है, तो राइट आंसर ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर पचास नंबर क्वेश्चन है, एक सफल उद्यमी में अवश्य ही होनी चाहिए, एक सफल उद्यमी में अवश्य ही होनी चाहिए, तो ये क्या होनी चाहिए, तो ये जो है यहाँ पर इनमें से सभी होनी चाहिए, राइट आंसर डी सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पर इक्यावन नंबर निवेश विश्लेषण संबंधित है, निवेश विश्लेषण संबंधित है तो निधिकरण आवश्यकताएं जो है निवेश विश्लेषण संबंधित है, राइट आंसर ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर बावन नंबर नगद ऋण पत्र होते हैं, नगद ऋण पत्र होते हैं तो ये जो आरक्षित होते हैं, तो राइट आंसर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर तिरपन नंबर गर्भ अवधि संबंधित है, गर्भावधि संबंधित है तो ये जो है क्रियान्वयन अवधि है, तो राइट आंसर सी सही है, गर्भावधि संबंधित है, राइट आंसर सी सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है चौवन नंबर क्वेश्चन है, उच्च स्तरीय प्रबंध में शामिल होता है, उच्च स्तरीय प्रबंध में शामिल होता है तो ये जो है ए और बी दोनों शामिल होता है, तो राइट आंसर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पचपन नंबर विपणन व्यय भार है, विपणन व्यय भार है तो ये जो है उपभोक्ताओं पर है, तो राइट आंसर जो है सी सही है पचपन नंबर क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है छप्पन नंबर एक परियोजना है, एक परियोजना है तो एक परियोजना जो है यहाँ पर गतिविधियों का समूह है, तो राइट आंसर ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पर संतावन नंबर प्रबंध कला है, प्रबंध कला है तो ये जो है स्वयं काम करने एवं दूसरों से काम लेने दोनों की जो है राइट आंसर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर अंठावन नंबर सामाजिक व्यवहार संबंधित नहीं होता है, सामाजिक व्यवहार संबंधित नहीं होता है तो ये जो है अनैतिक व्यवहार का परिवर्जन, तो राइट आंसर जो है बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पर उनसठ नंबर क्वेश्चन है, अल्पकालीन पूर्वानुमान कितने माह की अवधि का शामिल करता है, तो बारह माह का, तो राइट आंसर ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर साठ नंबर क्वेश्चन है, अंशदान है, अंशदान है तो स्थिर लागत प्लस जो है या लाभ हानि, लाभ बाई हानि हो जाएंगे, तो राइट आंसर ये सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर इकसठ नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन पर्यावरणीय सूक्ष्म जांच को प्रभावित करने वाला आर्थिक घटक है, तो ये जो है यहाँ पर इनमें से सभी हो जाएंगे, तो राइट आंसर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर बासठ नंबर उपक्रम का चुनाव करते समय ध्यान देने योग्य बिंदु है, तो ये इसका राइट आंसर जो हो जाएंगे सी सही है, पूंजी की उपलब्धता पर, तो राइट आंसर सी सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पर तिरसठ नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी व्यवसाय से जुड़ी समस्या नहीं है, निम्न में से कौन सी व्यवसाय से जुड़ी समस्या नहीं है, तो ये जो है मूल्य नीति, तो राइट आंसर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर चौसठ नंबर है, सबसे अधिक व्यापक क्षेत्र नहीं है, तो यहाँ पर बहुत सारे छात्र छात्राओं ने जो है गलती किए होंगे कि पैकेजिंग को जो है यहाँ पर फिलअप किए होंगे। अगर आप लोग जो है यहाँ पर डी फिलअप किए होंगे तो राइट आंसर है, यानी कि जो है यहाँ पर पूछा जा रहा है कि यहाँ पर सबसे अधिक व्यापक क्षेत्र नहीं है, यहाँ पर नहीं को हटा दीजिएगा, यहाँ पर सबसे अधिक व्यापक क्षेत्र है तो पैकेजिंग है। अगर यहाँ पर जो नहीं है, यहाँ पर दिया गया सबसे अधिक व्यापक क्षेत्र नहीं है तो इनमें से कोई नहीं होंगे, तो राइट आंसर डी सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है पैंसठ नंबर, व्यक्तिगत विक्रय है, व्यक्तिगत विक्रय है तो व्यक्तिगत विक्रय जो है क्या है, तो ये जो मौखिक प्रस्तुति है, तो राइट आंसर जो पैंसठ का ए सही है। छियासठ नंबर क्वेश्चन है, बाजार की मांग को कहते हैं, बाजार की मांग को कहते हैं तो मांग की भविष्यवाणी कहते हैं, तो राइट आंसर ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सड़सठ नंबर लाभांश है, तो लाभांश जो है क्या है, तो लाभ का विनियोजन है, तो राइट आंसर बी सही है, लाभ का नियोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पर अड़सठ नंबर है, निम्न में किसका जो है पर्यावरण में महत्व है, निम्न में किसका जो है पर्यावरण में महत्व है, तो ये जो है यहाँ पर किसका है, तो अवसर की खोज की है, तो राइट आंसर ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पर उनहत्तर नंबर क्वेश्चन है, आदर्श चालू अनुपात होता है, तो टू अनुपात वन हो जाएंगे, तो राइट आंसर ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्तर नंबर, कार्यशील पूंजी की प्रकृति किस तरह की होती है, कार्यशील पूंजी की प्रकृति किस तरह की होती है, तो चल प्रकृति होती है, तो राइट आंसर सी सही है। तो यहाँ पर जो है एक से लेकर जो यहाँ पर सत्तर ऑब्जेक्टिव का जो है यहाँ पर hundred ten percent correct answer जो है आप लोग को सही एवं सटीक आंसर जो है बता दिए। उम्मीद करता हूँ आप लोग सारा का सारा आंसर जो है मिला लिए होंगे। आप लोग वीडियो को नीचे कमेंट करके जरूर बताइए आप लोग का कितना ऑब्जेक्टिव जो है सही है। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक वंदे मातरम।